अब कौन सा देखेंगे हम? weighted. नहीं यार, ये तो पहला पार्ट पूरा ही खत्म हो गया, अब क्या देखेंगे? अब weighted में क्या होता है? weighted में ना हर बार सवाल वेट दे देता है और बस हम मल्टीप्लाई करके बहुत सिंपल तरीके से निकाल सकते हैं। तो एक weighted का क्वेश्चन देखते हैं। आज हम फर्स्ट मेथड कर लेंगे और जिन बच्चों का बैकग्राउंड, अरे ये तो यहाँ आ गया, जिन बच्चों का बैकग्राउंड कॉमर्स का नहीं है उनके लिए कुछ क्लासेस मैं डालूँगा जो कि बेसिक से बेसिक एकदम जीरो से है ही goodwill वाला क्लास, जिसको आप देख के कर सकते हैं, उसका मैं रिकॉर्ड करके डाल दूँगा। चलिए क्या कहता है क्वेश्चन में देखिए, कहता है the following information available big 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 B limited 2014 में profit, 15 में profit, 16 में profit, 17 में profit. अच्छा एक बात और ध्यान रखना, अगर मैं बोलूँ ना 2014 और हाइफन 15 तो इसका मतलब समझ जाना अप्रैल और मार्च वाला सिस्टम है, और सिर्फ बोलूँ 2014 15 16 ऐसे सिंगल सिंगल तो समझ जाना दिसंबर वाला सिस्टम है इसका। तो यहाँ पे दिसंबर वाला ही सिस्टम होगा, या नीचे लास्ट में देखना पड़ेगा। On going through the account of the company founded, कहता है profit before manager remuneration was पचास हजार इन 2014 और सत्तर हजार पंद्रह अस्सी हजार, इन सभी में जो profit दे रखा है मैनेजर का रेम्यूनरेशन माइनस किया ही नहीं, तो हमें करके ठीक कर देंगे माइनस। 2014 में लॉस था पैंतालीस हजार, sudden flood in the nearby river, बाढ़ आ गया, बाढ़ आने की वजह से हमारा नुकसान हो गया, तो ये कौन सा लॉस हो गया? एबनॉर्मल। मैंने कहा अगर कोई एबनॉर्मल लॉस है तो उसे ऐड करो, ठीक है, यानी सर ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। The closing stock 2015 over valued, ये लो अभी समझा था। However 2016 opening stock was correctly valued. अब देखो इसने क्या मजे की बात कह दी, बोला भाई तू 15 को संभाल ले, 16 वाला तो ओपनिंग करेक्ट है, इसमें कोई चेंजेस मत करना। तो जो मैंने क्लोजिंग स्टॉक का इंपैक्ट आगे दिखाया था अब उसमें दिखाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक ही जगह दिखाएँगे। कहता है इन रिपेयर पच्चीस हज़ार का resulting improvement of the plant, however the plant was spent charge revenue, जिसको हमने रेवेन्यू में चार्ज कर दिया। However the amount spent was charge to revenue, जिसको हमने एज अ रेवेन्यू मान लिया। Now it is agree to the capitalise, अब कैपिटलाइज करेंगे goodwill के पर्पस के लिए और 10% डिमिनिशिंग बैलेंस के मेथड से चार्ज करेंगे। कौन से साल में किया सर? 2016 में। तो 16 में किया तो 17 में भी इंपैक्ट इसका दिखेगा जैसे अभी किया था। Calculate the value of goodwill on the basis of 4 year purchase. Purchase से पहले कितने हैं? 4 साल। फ्यूचर मेंटेनेबल profit के हिसाब से निकालना है। Calculate weighted average profit last 4 year और वेट दे दिया 1 2 3 4। क्या दे दिया इन्होंने? इसका वेट दे दिया। तो weighted एवरेज में कुछ ऐसा खास नहीं है, अभी देखोगे फटाफट समझ में आ जाएगा कि कितना आसान है weighted एवरेज। तो इस profit का adjustment करना आपको समझ में आ गया होगा कि क्या करना है। कितने साल है? 4। अब बस कैलकुलेटर निकाल लीजिए, फटाफट आपको बताना है। सर profit जल्दी जल्दी हिसाब किताब लगा के बताइए। 14 15 16 17, बताइए profit. 175, आगे दिख रहा है नहीं दिख रहा आपको? दिख, हाँ तो बोलो ना। और 4,50,000। आप सबका ना पढ़ने का मन नहीं करता, और एक टाइम ऐसा आएगा जिस टाइम बहुत पछताओगे। फिर बात होगी, आपने तीसरी क्लास में ही पढ़ा होगा एक कहानी, जब चिड़िया चुग गई खेत तो बाद क्या हो पछताए। जब हाथ से निकल जाएगा समय, फिर आप सोचोगे पढ़ लेते यार, आ जाता यार, तब ऐसी उम्र आ जाएगी आपकी ज़िंदगी में। कई बार कुछ चीज़ें ऐसा होता है, कुछ जो कि आप कर भी नहीं सकते और नहीं करे रह भी नहीं सकते, ठीक है ना। मतलब वो एज आ जाएगा कि bcom होगा नहीं और बिना bcom के आपको प्रमोशन नहीं मिलेगा, और उस टाइम पे आप क्लास कितनी भी कोशिश कर लो, आपकी पता है कि ह्यूमन बीइंग, आप, मैं तो पूरी ज़िंदगी पढ़ सकता हूँ क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन जो पढ़ नहीं रहा वो पूरी ज़िंदगी नहीं पढ़ सकता। कुछ टाइम के बाद पढ़ाई लिखाई दिमाग में आना बंद हो जाता है, एक सर्टेन एज के बाद नहीं आएगा, और नहीं आएगा तो फिर आगे आप कर नहीं पाओगे उसको, और नीडेड होगा ये ग्रेजुएशन। मैं फिर से कह दूं, जितने बच्चे ट्वेल्थ में थे ना, आप आ जाना अभी फर्स्ट ईयर में बहुत बच्चे छोड़ेंगे, ड्रॉप कर देंगे, अरे नहीं हो रहा ग्रेजुएशन, छोड़ो कुछ और कर लेंगे, हम तो अपना देख रहे हैं। कुछ बच्चे कामयाबी हो जाते हैं टेन परसेंट जो अपना देख रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा जो बच्चे कह रहे हैं हम अपना देख रहे हैं सब फेल ही हो जाते हैं लाइफ में। दस परसेंट कामयाब हो जाते हैं, नब्बे परसेंट फेल हो जाते हैं बच्चे। तो आप परसेंटेज के ऊपर देखो कहाँ पे ज़्यादा जाना है। और फिर वो बड़ी दुख की बात होती है कि बहुत बच्चे, क्योंकि जितने बच्चे ने एडमिशन सबने लिया होगा लगभग लगभग, लेकिन सब ग्रेजुएट होके नहीं निकलेंगे। तीन साल बाद आप इस बात को याद करना और रियलाइज करना आपके कौन कौन से दोस्त अभी ग्रेजुएशन कर रहे हैं, किसने छोड़ दिया है। ये सच्चाई है, फैक्ट है ये बिल्कुल, क्योंकि ग्रेजुएशन हर किसी के नसीब में नहीं है, और खासकर जो ऐसे पढ़ रहे हैं। तो क्या कर रहे हैं हम, profit को रेम्यूनरेशन लेस कर दे, मैनेजर रैम लिख दिया मैंने, रेम्यूनरेशन है कितने कितने हैं, सत्तर, पचास भी है, चलिए पचास, सत्तर, अस्सी, एक लाख। ये इसी चल भी रहा है कि नहीं चल रहा है, मेरे को समझ नहीं आ रहा। चल रहा है, चलो आगे देखते हैं। चलिए लॉस कहता है फ्लड की वजह से लॉस हो गया और लॉस में नुकसान हो गया, दो हज़ार चौदह की कहानी है, ऐड कर दो एबनॉर्मल लॉस, कितने, पैंतालीस हजार, बात खत्म, इसका इंपैक्ट आगे नहीं जाएगा। आगे कहता है हमारा भाई साहब क्लोजिंग स्टॉक ना ओवर वैल्यूड करके दिखा रखा है, ओवर वैल्यूड profit बढ़ गया होगा तो profit घटा दो दो हज़ार पंद्रह का, लेस ओवर वैल्यूड दो, दो हज़ार पंद्रह में कितने का, अब दो हज़ार सोलह में इसका इंपैक्ट मत ले लेना, खुद ही मना कर दिया इसने। सोलह में रिपेयर कराया पच्चीस हजार रुपए का, जो आपने गलती से कुछ और मान लिया तो पहले माइन प्लस कर दो रिपेयर, जो रिपेयर आपने मशीनरी करा, कब करा दो हज़ार सोलह में, कितने का, पच्चीस हजार। अब इसका डेप्ट तो माइनस करोगे ना, लेस डेप्रीशिएशन, कितने परसेंट बोल रहा है डेप्रीशिएशन, यहाँ डेट ही नहीं दिया तो पूरे साल का लगाना। डेप्रीशिएशन कहता है टेन परसेंट, टेन परसेंट इसका मतलब पच्चीस सौ, तो सर पच्चीस हजार पहले साल का डेप पच्चीस सौ, that is बाईस पाँच सौ, और दूसरे साल का डेप बाईस सौ पचास, तो यहाँ पे आ जाएगा। बड़ा सिंपल सा बात था और कुछ है ही नहीं इसमें तो, बस अब टोटलिंग कर दो आप, जल्दी जल्दी बता दो टोटल कितने, एक सत्तर।
दो सत्तर है ये भाई, एक सत्तर कौन बता रहा है? इसके बाद तीन लाख तीस हजार और डी पॉइंट रिपीट कर दो, डी पॉइंट, डी पॉइंट अभी बताएंगे, अभी पीछे जो किया था सेम वैसा ही है। कितने? चार लाख सत्रह हजार और चार पचास, पांच पचास, नहीं तीन पचास, तीन बहत्तर, पांच सौ, ये एक लाख है ना, और ये सब माइनस है, सब गलत। चलो एक सत्तर, लास्ट का दो सौ पचास, सात सौ पचास, दो सौ पचास है भाई, ये माइनस है और ये प्लस है, ध्यान रखना। और ये भी दो लाख, ये पंद्रह, कितने? एक, देख लो गलत होगा तो आप रिस्पॉन्सिबल हो। चले आगे, यहां तक तो कहानी वही है। एक बच्चे ने पूछा सर ये वाला डी पॉइंट बता दो, तो डी पॉइंट में क्या कहता है कि 2016 में एक रिपेयर किया था 25,000 का, रिजल्टिंग इंप्रूवमेंट ऑफ प्लांट। तो जब कभी भी किसी प्लांट में, बिल्डिंग में इंप्रूवमेंट करते हैं तो बिल्डिंग का पार्ट माना जाता है, ना कि पी एंड एल का। However the amount spent revenue, revenue nature का मतलब गलती से पी एंड एल में मान लिया था, तो आप पी एंड एल से हटा दिया इसको, और पी एंड एल से खर्चे को हटाने का मतलब profit में ऐड करोगे तो अपने आप हट जाएगा, इसलिए यहां एड ऑन हो गया, उसका डेप माइनस हो गया, और आगे चल के हमने डेप भी माइनस कर दिया। फोर का गलत है, बताओ क्या है फिर, यही है। चलिए आगे चले। हाँ ये माइनस है तो सही तो हुआ, माइनस हुआ तो कितने आएंगे? आपको यहां से एक सीख मिल गई कि यहां माइनस प्लस लगाने से कुछ नहीं होता, यहां लगाना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 750 ना, यही होगा ना, क्या डबल सी।
चलिए ठीक है ठीक है। अब weighted करना रह गया, चलिए अगले पेज पे करते हैं weighted. फिर से बना लेते हैं कॉलम। अब थोड़ा कॉलम अलग स्टाइल का, ये profit होगा, ये वेट होगा और ये प्रोडक्ट हो जाएगा। Weighted average profit, यहाँ profit ले लेंगे, यहाँ वेट और यहाँ प्रोडक्ट। प्रोडक्ट मतलब इन दोनों को इनटू करके यहाँ पे लेंगे, ठीक है, पर्टिकुलर। तो profit की बात करें हम तो 2000 कब से चल रहा था? 14, 14 से था क्या? 14, 15, 16, 17, 2015, 2016, 2017। बता दीजिए फटाफट 14 का क्या था, याद कर लेना। एक सत्तर, एक बीस, दो सत्तावन, पाँच सौ। एक सत्तर, एक बीस, दो सत्तावन, पाँच सौ। अगला बताओ। हाँ सत्ताईस, सोलह का क्या है? सत्ताईस है, सत्तावन है, कहाँ है? सोलह का तीन सैंतालीस सात सौ पचास। अब वेट देखो, इसका एक है, दो है, तीन है, चार है। ये मैंने अपने आप नहीं लिखा, सवाल बोल रहा था ये। 2014 का एक, दो, तीन, चार। अब मल्टीप्लाई कर दो, इसका मल्टीप्लाई कर दो, ये तो मैं कर रहा हूं, दो चालीस, जल्दी जल्दी करो, सात लाख, आगे तेरह लाख। अब एक इसका भी टोटल करो और एक वेट का टोटल करो। वेट का मैं कर देता हूं तीन तीन छह और चार दस, आप इसका कर दो। कितने? पच्चीस लाख सर, पच्चीस लाख तिहत्तर हजार पांच सौ। अब ध्यान से देखिएगा, अब weighted average profit निकालना है।
क्योंकि आप पिछले वाले पॉइंट में देखें कहीं average profit निकाला क्या? नहीं निकाला। तो weighted average profit निकालना है, तो कैसे निकालेंगे sir? Product sigma product plus sigma weight. Sigma product क्या है? 25 लाख, और सिग्मा वेट क्या है? 10, ये आ गया एक जीरो और, ठीक है। अब बस goodwill क्या होगा? weighted average profit, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं, इनटू में number of weighted average profit 25 73 50, number of purchase year क्या था? 4, निकालिए दस लाख चार सौ, अच्छा तो लीजिए दस लाख उनतीस हजार, यह देख के तो नहीं बताया ना टोटल क्या ना, ठीक है। तो ये था हमारा weighted. अब आ जाइए पहले पे, लीजिए सर टिक मार्क कर दिया मैंने इसको। पहला पॉइंट पूरी तरीके से खत्म। हमने weight without adjustment, with adjustment, weighted सब कर लिया। इसके बाद कौन सा करेंगे अब? सुपर profit. ठीक है, क्लियर है?